तो दोस्तो आज की जो मारे पास्टोपिक है वह एकि पाइथा गुरस पर्मे यह पाइथा गुरस पर्मे क्या होती है यह कहां लागू की जाती है पाइथा गुरस पर्मे को कैसे यूज गया जाता है तो उसके बारे में हम जानेंगे तो आपको थोड़ा बेसिक बजा दो कि पाइथा कॉरस पर्मे है यह हमें पाइथा कॉरस जी ने दी थी यह पाइथा कॉरस जी ने एक पर्मे दी थी उसका नाम उन्हें रख पाइथा कॉरस पर्मे यह पर्मे एक संकॉन तिर गुज यह राइटेंगन ट्राइंगल पर आधरित होती है राइटेंगन ट्राइंगल पर ही ये पाइथा करस्पर्मिय यूज की जाती है तोु सबों मिशें ले में थोड जान लेते हैं तो हमारे पास क्या है कि पाइथा कर्य давноさ पाइथा करлаг경 तर्मिय मैंने को था भिख्10 जी ने दी थी फाइथा कर्योश प॰ς बाकि जो दोनों वहनपोनवन डिग्री प्रम और नबबब नबब डिग्री से छोटे एँ ऐब इनबब डिल किसे प्रम है अब हुआ जो नबबड डिग्री के जो जश्ट सामने वाला जो है जश्ट सामने वाली जो पुजा होती है वो कहलते है कन्द ओक के कहलती है कन कहलती है जाने कि जो 90 डिगरी जो सामने वाली बुजा वो वो कन कहल då पर जो नीचे जो लेटी हुह है जिस पर यह राइटान्ग ट्रीमिल समगों कृवी क्रिबूच खड़ा है जिस पर यह ऐसी लेटी हुई है यह वाली लेटी हुई है यह होती है आधार ठीक है और जो एकदम खड़ी होती है वो कहलाती है लंब अदेखी लेगी आधार कीसे कठता है कंटए अनके हम लिए हमने जान लिया तो जो और होती है कि वह सोता है फिक है ऑल मुदत नोली इस परकेंडिकुलर वल प्रपेंडी कुलर ओके यह हमारे पास है अमने देखिया कि आधार क्या होता है लंब और इसके बारे में जान लिया अभी देखते हैं कि एक इंपोर्टेंट बात इसके दर क्या है कि जो समपॉर्ण जो सबसे लंबी जो फूझा ऊति है यह डियाने हम ने क्या बता है कि हमारे पास जो ट्रैंल के अंदर सबसे बड़ी जो खुझा होगी ओकर टाइगी ठीक है सब इस्षे बड़ी सेर्ट क्या संब रहां और कर्ण क्या लाएगी इन्प सबसेशाल师 सबस्तां तो यह थी अब अब वा अदरी स्कौईर अप्लस लम्भी स्कौइर प्लस लम्भी स्कौईर लंसी स्काऊ होगा वो कन स्क्वाइर के बराबर होगा यानिकि यह एक प्रम्य दी अब इस प्रम्य पर आदरिक हमें एक क्यूशन देख लिया जाएं कि सम्कूर्ण तिर्बुज में कन है जो 10 सेंटिमेटर है तथा लंब है जो 8 सेंटिमेटर है तो आदार ग्यात कीजिए आएनि कि हमारे पाससेट्र पहले हमें इसके अदेर सो तो कैसे कर द snacks के विए क्वें क्या देखना होगा मेंडिया है हमिए क्या धिया गया है क्यूस्तिं मेंपरे करया है बराबर है है वो है दस सेंटी मिटर ओके लंग पराबर तो में आदार ग्याद करना है तो सबसे पहले हमें यह तो पता चल गया कि यह क्यूशन है जो एक पाइथा गुरस पर में पर है तो हमें इसके लिए पाइथा गुरस पर राधर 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 ठीक है और हमें लंब क्या देर्ञकां? 8 cm दे रखाए है तो हमें आधार याद करना है थाइज वा थाई थाई, तो पाईथागोरस अधेल में क्या है कि काणि स्क्वायर बरापर आधार स्क्वायर कि ब्लस लंब स्क्वेर ठीक है पाइथ गुरोस पर में क्याएगे करने स्काइब बराबर आधार इसक्वार प्लस लंब स्कर करने कितना देर रखाया हमें 10 जिसका स्क्राइब आदार हमें देने रखा तो आदार ऐसे कैसे आदाएगा लंब कितना दे रखा है आठ ठीक है तो आठ इसकार हो गया दसकार कितना होता है है तो अधर की आदार का इसकोई रहिए यह से रख लो भाई विगे में आधार ज्यात करना है आठ केस्व एकतना होता है चोशट ठीक है सो ब्राबर आदार इसकार प्लसट अब इससे इस तरफ करते हैं थोड़ा सांग तो अब तो इस तरफ इस तरफ कितने जाएगा माइनस त्यानि कि 100-64 बराबर आधार का स्क्राइब ओके तो में सीच गया तो शत्य स्ट्रीश बच गया यह आधार का स्ट्रीश इस्ट अश्याद अब कि यह इस परिश तरब आएगा तो रूट किंदर रूट कर चलिए लेगा इस बराबर आदार होता है होता है कि तुम्हारे पास आधार कितना आगया तो आधार हमारे पास है आगया करना समझ में सबसे पहले हमें यह देखने नाए कि क्या के दिया गया है कि प्रंडिया गया गया जरूर बताना और ऐसी ही वीडियो के लिए मारे चैलन को सुस्क्राइब करना थैंक यू